हेलो फूडीज़, मैं हूँ ज्योति शर्मा और आप सभी का Foodies Food में स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं मालपुए। देखिए एकदम टेस्टी से और फटाफट से बनने वाले। और इनको मैंने बनाया है बची हुई खीर से। जी हाँ, आजकल श्राद्ध चल रहे हैं और खीर तो बनती ही रहती है क्योंकि पंडितों को जिमाना होता है। तो खीर बची हुई से मैंने यहाँ पे मालपुए बनाए हैं और आप खुद ही देख लीजिए कितने सॉफ्ट बने हुए हैं। वैसे तो मालपुए की रेसिपी में काफ़ी टाइम लगता है क्योंकि उसमें दूध को काफ़ी गाढ़ा करना होता है, तब उससे घोल बनाया जाता है, लेकिन खीर से काफ़ी जल्दी से बन जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम खीर ली हुई है और अब इसको मिक्सर जार में पीस लूँगी और इसका एकदम अच्छा सा हमें पेस्ट बना लेना है, अच्छे से बारीक पीसना है हमें इसको। तो खीर को मैंने पीस लिया है, अब एक बड़े बर्तन में इस पेस्ट को कर देंगे। और आप देखिए पेस्ट की कंसिस्टेंसी कैसी है। और इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच मैदा। आप मैदे की जगह आटा भी डाल सकते हो। तो मैदा डाल दिया है मैंने। अब इसमें थोड़ा सा जो जार में खीर मैंने पीसी थी मिक्सर जार में, उसी में धो करके थोड़ा सा दो तीन चम्मच के करीब पानी ऐड कर दूँगी। और अब इसको अच्छे से फेंट लेना है, एक भी गुठली नहीं होनी चाहिए घोल में। तो चार से पाँच मिनट हो गए हैं मुझे इसको फेंटते हुए और एकदम घोल एकदम आप देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ, कोई गुठली नहीं है और एकदम स्मूथ बैटर बन करके तैयार हो गया है। अब गैस पे तवा गर्म होने के रख दिया है मैंने और उस पर डाल दिया है देसी घी और मीडियम फ्लेम रखी हुई है मैंने। और इस पर बैटर डालेंगे। बैटर हमें बिल्कुल सेंटर में डालना है, हमें इधर उधर नहीं फैलाना है। बैटर को सीधा एक जगह पर ही डालना है, देखिए इस तरह से। तो मैंने एक सेंटर में ही डाला है और देखिए मालपुए ने एकदम गोल शेप ले ली है। हमें इसको इधर उधर नहीं फैलाना है, अपने आप ही ये शेप ले लेगा। और आप देखिए एकदम गोल शेप ले ली है रोटी जैसी। और अब इसको एक साइड से हल्का सा ब्राउन होने तक सिकने देंगे। आँच को तेज़ नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे रखना है या बिल्कुल लो फ्लेम पर। एक साइड से जब हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तो हम इसको पलट देंगे।
तो देखिए ये अपने आप ही तवे से हटने लग गया है। अब हम इसको टर्न कर देंगे। ये हमने इसको पलट दिया और दूसरी साइड से भी हल्का सा ब्राउन होने देंगे। इसको बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, सिर्फ चार पाँच मिनट में ही तैयार हो जाता है और टेस्ट में लाजवाब मालपुए बनते हैं। बिल्कुल भी लागत नहीं होती, सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स में हल्का सा मैदा डाला है और खीर होती है और उसी से ही एकदम स्वादिष्ट और सॉफ्ट मालपुए बन करके तैयार हो जाते हैं। देखिए, चलिए और बना लेते हैं। ये मैंने एक और मालपुआ डाल दिया है तवे पर। इसको भी अब हल्का सा ब्राउन होने देंगे और दूसरी साइड से फिर पलट देंगे। और ये हमने इसको पलट दिया, एकदम लाजवाब कलर। देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन बन गया है। चलिए फिर एक और बना लेते हैं। देखिए सेंटर में डालने से एकदम गोल शेप अपने आप ही ले लिया है मालपुए ने और ऐसा ही गोल हमें चाहिए। ये सिर्फ घोल का ही फ़र्क है, अगर आपका घोल पतला होगा तो मालपुआ बिल्कुल राउंड शेप नहीं ले, लेगा, इसलिए आप घोल को एकदम पहले से ही थोड़ा गाढ़ा रखें। तो मैंने मालपुए बना लिए हैं और देखिए आप एकदम कितने सॉफ्ट मालपुए बन करके तैयार हो गए हैं। और आप भी एक बार बची हुई खीर से इन मालपुए को बनाकर ज़रूर देखें, काफ़ी स्वादिष्ट बनते हैं और जो खीर है वो भी वेस्ट नहीं होती है। तो आशा करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और आप इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करेंगी। फिर मिलते हैं आपसे एक और अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Enjoy the kheer malpue.